तो दोस्तों UDISE Plus सेशन 2024-25 का कार्य शुरू हो चुका है और आज से हम भी शुरू हो चुके हैं। और इस यूडाइस मॉडल पे तकरीबन हम 10 वीडियो बनाने वाले हैं, क्योंकि ये जो मॉडल है वो इतना बड़ा है कि इसे एक वीडियो में कवर कर पाना आसान नहीं है। और इन 10 वीडियो में आपको इस UDISE Plus के सारे अस्थि पंजर वो खोल के दिखाएंगे। तो आज का जो हमारे जो वीडियो है वो पार्ट नंबर 1 वीडियो है, जिसके अंदर अपन UDISE Plus की कुछ बेसिक जानकारी आपको बताएंगे। इसके जितने भी मॉडल हैं उनके बारे में आपको बताएंगे, कौन सा मॉडल का क्या काम है, किस तरह से आपको काम करना चाहिए, किन किन सावधानियों को आपको रखना है, एक नई संस्था को किस तरह से UDISE Code अलॉट होता है, कैसे यूजर आईडी पासवर्ड अलॉट होता है, उसके बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ साथ यदि कोई पुरानी संस्था है उसकी मान्यताओं में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन हुआ है, कोई क्लास चेंज हुई है, स्थान परिवर्तन हुआ है, माध्यम परिवर्तन हुआ है, नाम परिवर्तन हुआ है, तो वो किस तरह से यूडाइस पोर्टल पे है अपना परिवर्तन है वो करवा सकते हैं। और इसके साथ साथ एक स्टूडेंट की डेटा एंट्री करने से पहले एक स्कूल साथी को है किन किन बातों को ध्यान में रखना है, वो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। अब कुछ साथी कह सकते हैं यार इन सब जानकारियों के बारे में हमें अच्छी तरह से पता है। अरे भैया आपको अच्छी तरह से नहीं पता है, क्योंकि यदि ऐसा होता तो पिछले साल यूडाइस को लेके जो ड्रॉपबॉक्स की जो समस्याएं आई थी, शायद वो समस्या नहीं आती यदि आपको पूरी जानकारी होती। जानकारी है लेकिन आधी अधूरी है। और आपकी जानकारी के लिए मैं ये भी बताना चाहूंगा, देखिए ये जो UDISE Plus पोर्टल है ना, वो एक स्कूल, एक कॉलेज और एक स्टूडेंट का भविष्य है। अब कुछ कह सकते हैं भैया ये भविष्य कैसे हुआ, उनका भविष्य इस पे कैसे अटका हुआ। अरे भैया यही बात तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब जिनको समझना है वो तो मेरे साथ बने रहेगा, और जो ये अपने आप को 30 मार्क का समझता है कि मुझे पहले से बताया, तो भैया आप अपने दूसरे काम में वो लग सकते हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI. दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले खास जानकारी मैं आपको देना चाहूंगा। देखिए UDISE Plus को लेके मैं जितनी भी वीडियो बनाऊंगा उसमें मैं राजस्थान स्टेट को एग्जाम्पल बनाते हुए आपको यहां पे जानकारी दूंगा। अब इसका मतलब ये नहीं है कि UDISE Plus की वीडियो है आपके किसी काम की नहीं होगी जो दूसरे राज्य से हमारे साथी नहीं, ऐसा नहीं है। क्योंकि देखिए UDISE Plus है ऑल ओवर इंडिया के जितने भी स्टेट है उन सब में कार्य करने का तरीका है वो लगभग लगभग एक जैसा ही होता है। हाँ, टाइम फ्रेम में थोड़ा बहुत परिवर्तन हो सकता है, किसी स्टेट में इसको शुरू करवाना है जैसे अप्रैल में करवा दिया, किसी में मई में करवा दिया, किसी में जुलाई में करवा दिया, वो उनकी एक भौगोलिक स्थिति के अनुसार है। काम करने का तरीका, सभी जो मॉडल में काम करने का तरीका वो लगभग लगभग एक जैसा ही है। तो ऐसे में आपको कतई कंफ्यूज नहीं होना है।
चलिए शुरुआत करते हैं उन स्कूलों से जिनको पहली बार शिक्षा विभाग के द्वारा मान्यता मिली है, उनको UDISE Code है वो कैसे अलॉट होता है। दोस्तों देखिए, अगर मैं राजस्थान की खास तौर पे बात करूं तो जब भी आप एक नई संस्था की मान्यता के लिए पीएसपी पोर्टल के माध्यम से आवेदन करते हैं तो उस समय एक यहाँ पे टेम्पोररी UDISE Code है वो जनरेट हो जाता है, जो कि गलत है, सही नहीं है। उसके आगे डिजिट के आगे कुछ अल्फाबेट आ जाते हैं, B C D N F, इस तरह से वो आ जाते हैं, वो मान्य नहीं होता है। क्योंकि ये जो UDISE Code होता है वो 11 अंकों का होता है, जिसमें केवल अंक ही होते हैं, बाकी कोई भी अल्फाबेट है, एबीसीडी वगैरह वगैरह का ये मामला नहीं रहता है। यदि आपकी नई संस्था है, पहली बार आपकी संस्था को मान्यता मिली है, तो इसके लिए देखिए UDISE Code नंबर अलॉट करवाने के लिए इनका एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। सारे जो फॉर्म है, सारे जो आदेश हैं, या तो आप UDISE की साइट पे जाओ, वहां से डाउनलोड कर लो। अगर वहां पे आपको नहीं मिल रहे हैं तो अल्टरनेट है हमारी साइट। हमारी साइट का नाम है RAJ GURU JI डॉट कॉम। यहाँ पे UDISE का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, जाइएगा, सारे आदेश, सारे फॉर्मेट आपको एक साथ मिल जाएंगे, डाउनलोड कीजिएगा, अपना काम कर लीजिएगा। अब ये जो फॉर्मेट होगा उसके अंदर आपको अपनी संस्था की कुछ बेसिक जानकारी भरनी पड़ेगी, जैसे नाम, पता, एड्रेस है, कौन सी क्लास तक मिली है, वगैरह वगैरह। इसके साथ साथ शिक्षा विभाग के द्वारा जो भी आपको मान्यता का आदेश जारी हो वो प्रतिलिपि आपको यहाँ पे वो लगानी पड़ेगी। अब ये दस्तावेज आपको 3-4 प्रतियों में है तैयार करने। अब तैयार करने के बाद यहाँ पे देखिए संबंधित आपका जो पीओ होता है, मेरे राजस्थान में पीओ बोला जाता है, जो भी नजदीकी सरकारी स्कूल जो नोडल केंद्र होता है उसको आजकल पीओ बोला जाता है। तो उससे पहले आपको प्रमाणित करवाना, उसको प्रमाणित करवाने के बाद आपके एरिया का जो ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर है उसके पास आपको यहां पे जाना, उनसे आपको प्रमाणित करवाना। उनसे प्रमाणित करवाने के बाद यहाँ पे जिला लेवल का जो UDISE का प्रभारी है वो दस्तावेज आपको वहां पे जमा करवाने। अब यहाँ पे देखिए कई बार ऐसा होता है जो ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर होता है वो दस्तावेज अपने पास रख लेता है और आपको ये बोल देता है ठीक है आपके UDISE Code है वो जनरेट हो जाएंगे। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा यहाँ पे ब्लॉक लेवल पे ये अथॉरिटी नहीं दी गई है कि यहाँ पे आपकी UDISE Code है वो जारी कर दे, नहीं, ये जो अथॉरिटी है डिस्ट्रिक्ट लेवल को भी नहीं है और स्टेट लेवल को भी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ नेशनल लेवल की जो अथॉरिटी है उसी को है। लेकिन एक ये प्रोसेस बताई है कि पहले ब्लॉक में जाओ, फिर डिस्ट्रिक्ट में जाओ, फिर स्टेट लेवल पे जाओ, फिर नेशनल लेवल पे जाओ, तो इस तरह से है। तो कई बार तो वो पहुंचा देते हैं, अगर वो नहीं पहुंचाते हैं तो फिर आपको व्यक्तिगत है अपने जो डिस्ट्रिक्ट लेवल का ऑफिसर है, UDISE का प्रभारी है, उनके पास आपको ये दस्तावेज लेके जाने हैं। अब वो क्या करेगा कि अपनी आईडी से आपकी स्कूल का पूरा ब्यौरा है उसकी डेटा एंट्री करेगा। ब्लॉक वाला तो डेटा एंट्री भी नहीं कर सकता। डेटा एंट्री होने के बाद आपकी जो क्वेरी है वो संबंधित स्टेट लेवल की जो अथॉरिटी है उनके पास जाएगी, वो डेटा को वेरीफाई करेंगे।
वो वेरीफाई करने के बाद संबंधित जो नेशनल अथॉरिटी है आपकी UDISE Code है वो जनरेट कर देगी। और ये जो प्रक्रिया रहेगी तकरीबन 20 से लेकर 25 दिनों की रहेगी। और जब आपका UDISE Code जनरेट हो जाएगा उसके बाद संबंधित डिस्ट्रिक्ट लेवल का जो प्रभारी आपको वाया कॉल के द्वारा सूचित कर देगा कि भैया आपके यूडाइस हैं वो अलॉट हो गए हैं। अब उसके बाद आपको संबंधित आपके एरिया के जो ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर है, जो यूडाइस का प्रभारी है, उनके पास आपको फिर से जाना और उनको बोल देना कि भैया हमारे डाइस कोड अलॉट हो गए, अब हमें यूजर आईडी और पासवर्ड दे दीजिएगा। तो यूजर आईडी वो डिफॉल्ट अपना यहाँ पे ये डाइस कोड ही होते हैं और पासवर्ड है वो ऑटोमेटिक जनरेट होते हैं, जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी आ जाएंगे जब वो जनरेट कर देंगे। उसके बाद आप अपनी यूडाइस का काम है आसानी से वो कर सकते हैं। ठीक है, ये तो है नई स्कूल के लिए। अब यहां पे दूसरी बात, ऐसी जो संस्थाएं जिनको पहले से ही एक UDISE Code अलॉट है, अब उनकी मान्यताओं में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन हुआ, जैसे किसी का नाम परिवर्तन हो गया, किसी का स्थान परिवर्तन हो गया, किसी की क्लास चेंज हो गई, पहले 1 से 5 था, 1 से 8 थी, फिर 9 से 10 हो गई या 9 से 12 हो गई, तो कक्षा चेंज हो गई, किसी का मीडियम चेंज हो गया। तो ऐसी कंडीशन के अंदर देखिए स्कूल वाले क्या करते हैं कि भाई हमारे पास तो पहले से एक UDISE Code है, हम हर साल काम ही करते हैं, हमें परिवर्तन करवाने की कहीं की आवश्यकता है। अरे नहीं, आपकी संस्था का नाम परिवर्तन हुआ है, स्थान परिवर्तन, किसी भी प्रकार का परिवर्तन हो तो आपको अपनी संस्था जो यूडाइस की प्रोफाइल होता है उसमें अपडेट करवाना होता है। और ये जो अपडेट है आप अपने लेवल पे नहीं कर सकते, इसके लिए संबंधित जो ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर है उसके कार्यालय में आपको जाना पड़ता है और वहीं से आपको करवाना पड़ता है। और इसके लिए यहाँ पे देखिए एक ए जीरो वन फॉर्म है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये जो फॉर्म है आपको भर के लेके जाना, इसे करेक्शन फॉर्म बोला जाता है। इसमें क्या-क्या परिवर्तन हुआ है वो सारी जानकारी आपसे यहाँ पे चाही गई है, आराम से भरिएगा। और जो भी आप परिवर्तन करवाना चाहते हैं उसका आपके पास कोई ना कोई प्रूफ होना चाहिए। जैसे आपकी स्कूल का मीडियम चेंज हो गया तो मीडियम चेंज की जो मान्यता विभाग के द्वारा मिली है वो दस्तावेज इसके साथ आपको लगाना है। जैसे मान्यता में परिवर्तन हो वैसा का वैसा, ठीक है ना। संबंधित एजुकेशन ऑफिसर को आप ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर को जमा करवा दीजिएगा और कुछ दिन के बाद है यहाँ पे आपकी प्रोफाइल में आपकी जो भी परिवर्तन हुआ है संस्था में वो आसानी से वो हो जाएगा। तो ये दो खास बातें हैं एक नए स्कूल और पुराने स्कूल के लिए। अब आगे मैं जो बात करूंगा वो सभी प्रकार के स्कूलों के लिए खास होने वाली, चाहे वो कॉलेज लेवल की बात क्यों ना हो। तो देखिए यहां पे देखिए इनके मोटे तौर पे 5 मॉड्यूल होते हैं, ठीक है। ये जो 5 मॉड्यूल हैं इसमें एक तो पहला जो मॉड्यूल होगा वो होगा स्कूल मैनेजमेंट का मॉड्यूल, दूसरा होगा प्रोफाइल फैसिलिटी मॉड्यूल है, टीचर मॉड्यूल है, स्टूडेंट मॉड्यूल है, रिपोर्ट मॉड्यूल है। इन 5 मॉड्यूल में आपको अलग-अलग तरीके से काम करना पड़ता है। चलिए कुछ बेसिक जानकारी इनके बारे में बता देता हूं थोड़ा-थोड़ा आपको मैं यहाँ पे। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन स्कूल मैनेजमेंट की। देखिए ये जो मॉड्यूल होता है यहाँ पे एक तरह से स्कूल का ये एडमिन होता है। अब देखिए कई बार क्या होता है कि अपने स्कूल में हमें कुछ परिवर्तन करना होता है, जैसे हमारे स्कूल के प्रिंसिपल चेंज हो गए तो यूडाइस पे हमें उनका नाम चेंज करना होता है, कई बार मोबाइल भी नंबर चेंज करने होते हैं, मेल आईडी भी हमें चेंज करनी होती है। तो ये सारा जो काम है वो स्कूल मैनेजमेंट मॉडल से होगा, ठीक है। अब इसके अलावा यहाँ पे देखिए एक दूसरा मॉडल है प्रोफाइल और फैसिलिटीज। इसका मतलब ये है कि इस मॉडल के अंदर आपकी स्कूल के अंदर जो भी सुख सुविधाएं, जैसे कितने कमरे आ गए, जैसे लैब आ गए, कंप्यूटर आ गए, ये सारी जानकारी यानी जो भी भौतिक सुख सुविधाएं होती हैं उन सब की जानकारी हमें स्कूल प्रोफाइल और फैसिलिटी मॉड्यूल के अंदर देना होता है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए जो टीचर मॉड्यूल है, इस टीचर मॉड्यूल के अंदर अपने स्कूल के अंदर जितने भी टीचर हैं, जो भी कर्मचारी हैं, उन सब की जानकारी हमें यहाँ पे वो देनी होती है। अब देखिए इस मॉड्यूल के अंदर है हमारे जो भी स्कूल साथी हैं बहुत ज्यादातर ये गलती करते हैं कि यहाँ पे है टीचर का नाम ही गलत चढ़ा देते हैं। और कई बार क्या होता है कि जैसे एक जो टीचर है वो अलग अलग स्कूल में जाता है, अब पहले वाले से उसका नाम नहीं हटाते हैं, दूसरे में वो पढ़ा रहा है। यहां पर भी देखिए एक टीचर का जो नंबर है वो अलॉट होता है। तो यहाँ पे सभी स्कूल साथियों को मैं कहना चाहूंगा, जब भी आप टीचर मॉड्यूल के अंदर काम करो, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, हर एक मॉड्यूल के बारे में विस्तार से वीडियो में बनाऊंगा, नो टेंशन है, ठीक है ना। तो जब भी आप कोई टीचर की डेटा एंट्री करे तो सबसे पहले उसे पूछ लीजिएगा कि भैया पिछले स्कूल के अंदर यूडाइस पोर्टल पे आपका डेटा चढ़ा हुआ है कि नहीं चढ़ा हुआ। अगर डेटा चढ़ा हुआ ना तो आपको यहाँ पे देखिए डेटा एंट्री करने की कोई आवश्यकता नहीं, केवल उसको इंपोर्ट ही आपको करना होता है, बस उसके जो नंबर होते हैं वो इसकी आपको आवश्यकता पड़ने वाली है। तो इसमें आप गलती मत कीजिएगा, अन्यथा भविष्य में बहुत बड़ी समस्या है उस टीचर को भी आने वाली है और संस्था को भी आने वाली है। चलिए इसके बाद सबसे जो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है हमारे लिए वो है स्टूडेंट मॉडल, और इसमें ही सबसे ज्यादा लफड़े हैं संस्थाओं के सामने होते हैं। यहां पे देखिए हमें हर एक क्लास के स्टूडेंट की डेटा एंट्री करनी पड़ती है, लेकिन यहां पे खास बात यह कि केवल जो आपकी स्कूल की फर्स्ट क्लास है, अब वो फर्स्ट क्लास प्री प्राइमरी में हो सकती है या फिर डायरेक्ट प्रथम क्लास या फर्स्ट क्लास हो सकती है, केवल उसी के अंदर है आप डेटा एंट्री वो कर सकते हैं। अगर आप ऐसा चाहते हो कि मैं कक्षा दो में, पांच में, दस में, बारहवीं में मैं सीधा डेटा एंट्री कर दूं तो भैया नहीं होगा। और देखिए पिछले साल की बात करें तो यहाँ पे देखिए संबंधित विभाग के द्वारा है अनुमति दी गई थी आगे की जो कक्षाओं में है नए स्टूडेंट को एडमिशन करने के लिए, लेकिन वो आपके लेवल पे नहीं थी, वो संबंधित ब्लॉक लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल की अथॉरिटी को परमिशन दी गई थी, वहां पे उनको डेटा आपको जमा कराना पड़ता था। अब यहाँ पे हमारे जो स्कूल साथी हैं वो सबसे बड़ी गलती करते हैं और इसमें स्कूल वालों का निजी स्वार्थ है वो छिपा रहता है। अब ये निजी स्वार्थ कैसे मैं आपको बताना चाहूंगा, और ज्यादातर इस प्रकार की जो समस्याएं आ रही हैं वो प्राइवेट संस्थाओं में आ रही हैं। देखिए कई बार क्या होता है कि एक स्टूडेंट किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ता है, वहां से वो पढ़ाई नहीं करना चाहता है, फीस नहीं दे पाता, वो दूसरी स्कूल में आ गया। अब स्कूल वाला उसको टीसी नहीं देता है क्योंकि उसकी फीस जमा नहीं हुई, और नई स्कूल वाला उसका एडमिशन है वो कर लेता है और यूडाइस पोर्टल पे वो चढ़ा देता है। हालांकि वो फर्स्ट क्लास में तो चढ़ा सकता है, लेकिन सेकंड और थर्ड में कैसे चढ़ाएगा। और जब यहाँ पे विभाग के द्वारा ये अनुमति दी गई थी ना कि आप ब्लॉक लेवल अथॉरिटी या डिस्ट्रिक्ट लेवल अथॉरिटी से ऐड करवा सकते हो स्टूडेंट को, वो फॉर्म भर के है, जीरो एस टू और थ्री है ना, इस तरह से। वो फॉर्म भरने के बाद है, अब स्कूल साथियों ने क्या गलती की कि पहले तो ब्लॉक लेवल पे दे के आगे, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे दे के आगे, और उसके बाद ये डेटा एंट्री बंद हो गई थी। अब यहाँ पे संबंधित यूडाइस अथॉरिटी के द्वारा स्टेट लेवल की गूगल फॉर्म भरवाया था कि भाई जिन संस्थाओं के अंदर स्टूडेंट का नाम ऐड नहीं हुआ है वो इस गूगल फॉर्म में स्टूडेंट की डेटा एंट्री है वो कर दे, तो हम अपने आप है स्टूडेंट को है यूडाइस पे चढ़ा देंगे। अब स्कूल वालों ने क्या किया कि इधर ब्लॉक लेवल वालों को भी है वो दे के आ रहे, और इधर अपना जो गूगल शीट है उस जो गूगल फॉर्म है उसके अंदर भी उसकी डेटा एंट्री कर, तो ऐसे में स्टूडेंट की यहाँ पे डुप्लीकेसी होगी, क्योंकि यहाँ पे थोड़े से सिस्टम में फॉल्ट पाया गया था। ना तो ब्लॉक लेवल वाले हैं इसका वेरिफिकेशन कर पाए, ना डिस्ट्रिक्ट लेवल वाले, ना स्टेट लेवल वाले, कि ये जो बच्चा है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे है डाइस कोड, सॉरी जो बच्चे का आधार नंबर है उससे डेटा एंटर होता है, लेकिन कई बार क्या है कि आधार नंबर वो चढ़ाते नहीं है, एक बार के लिए है वो मान्य कर लेता पोर्टल, तो समस्या आती है, बच्चा पकड़ में नहीं आता है। अब यहां पे देखिए स्टूडेंट को एक नंबर जारी होता है जिसे पीएन नंबर बोलते हैं, परमानेंट एजुकेशन नंबर। अब यदि स्टूडेंट फर्स्ट क्लास से पढ़ता और आगे की वो जितनी भी पढ़ाई कर रहा है कॉलेज लेवल की, तो ये नंबर उसके बदलने वाले नहीं है। लेकिन हमारे स्कूल साथी अपने निजी स्वार्थ के लिए इस नंबरों को ही बदलवा देते हैं। एक स्टूडेंट के दो दो पीएन नंबर वो जारी करवा देते हैं। अरे भैया ऐसा मत करो। सबसे पहले देखिए, यदि आपकी संस्था में कोई भी बच्चा है आता है दूसरी संस्था से, यदि उसने दूसरे स्कूल के अंदर है फर्स्ट क्लास की पढ़ाई करके सेकंड क्लास में वो आता है या अन्य किसी भी क्लास में आता है, तो उसकी टीसी आप लेते हो। और टीसी के साथ साथ एक काम और आप पक्का कर दीजिएगा कि भैया हमें यूडाइस की टीसी का भी है प्रूफ दीजिएगा और आपके पीएन नंबर है वो भी दीजिएगा। इसके लिए स्कूल को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, अब विभाग पर भी प्रेशर आपको डालना पड़ेगा। तो वो क्या करती है कि यहाँ पे पिछली जो संस्था है अपने पोर्टल से टीसी तो जारी कर देती है, जो भी अपने स्कूल का पोर्टल होता है, लेकिन यूडाइस पोर्टल से स्टूडेंट का नाम नहीं हटाते हैं, उसकी टीसी वो जारी नहीं करते हैं। तो ऐसे में वैसे तो वो बच्चा आपकी संस्था में पढ़ रहा है, लेकिन यूडाइस रिकॉर्ड के अंदर वो पुरानी वाली संस्था के अंदर पढ़ रहा है, तो ये एक बड़ी दिक्कत होती है। तो यहां पे देखिए आपको बार बार स्टूडेंट की डेटा एंट्री करने की आवश्यकता नहीं है। महज यदि आपके पास उसका पीएन नंबर है, उसकी डीओबी है, तो उससे ही आप उसका डेटा है वो इंपोर्ट कर सकते हो पुरानी वाली संस्था से। लेकिन ये जो डेटा इंपोर्ट आप तभी कर पाओगे जब पिछली संस्था के द्वारा उसको ड्रॉपबॉक्स में डाला गया है। ड्रॉपबॉक्स का मतलब यही है कि भाई पिछली स्कूल के द्वारा उसकी टीसी जारी की गई है। अगर वो टीसी जारी नहीं कहता है तो वो तो वहां पढ़ रहा है और वैसे आपके यहाँ पे पढ़ रहा है। तो आप ये सभी एक्टिव हो जाए इस मामले में। और यहां पे देखिए ये जो फीस वीस का लफड़ा वो आप अपने लेवल पे वो कंप्लीट कीजिएगा, लेकिन बच्चे के भविष्य के साथ आप खिलवाड़ मत कीजिएगा।
अन्यथा आपके सामने तो देखिए समस्या आने वाली है और भविष्य में बच्चे के सामने भी ये समस्या आने वाली है। हालांकि बच्चे ने तो कुछ बिगाड़ा नहीं है किसी का, तो ये समस्या क्यों आ रही है, तो इस बात को आपको थोड़ा सा खास तौर पे वो ध्यान रखना है कि उसके पीएन नंबर पहले से जारी हुए नहीं हुए। स्टूडेंट को आपको एक बार नहीं चार बार उसको वेरीफाई कीजिएगा, ठीक है ना। अब कुछ स्कूल वाले हैं क्या है कि यूडाइस के ऊपर डेटा एंट्री है वो जानबूझ के नहीं करते हैं या फिर बाद में एडमिशन ले लिए, क्योंकि देखिए जितने भी जो मॉड्यूल होते हैं ना उसमें काम करने का अलग अलग स्टेट वाइज एक फिक्स डेट होती है, उस डेट तक ही आप उसमें डेटा एंट्री कर सकते हैं। तो जो मॉड्यूल के अंदर आपको अनुमति दी गई उस डेट तक है आपको यहाँ पे करना। अगर मैं यहाँ पे देखिए जब यूडाइस अथॉरिटी नेशनल के द्वारा है ये लेटर जारी किया गया था तो उसमें ये कहा गया था तकरीबन अप्रैल से ये कार्य शुरू हो गया था और जुलाई इकतीस जुलाई तक ये काम आपको कंप्लीट करना था और सितंबर लास्ट तक है इसके जो डेटा का वेरिफिकेशन करना था, जो कि अभी तक नहीं हुआ। अगर मैं राजस्थान की बात करूं तो मुझे अचंभा हो रखा है, पूरे राजस्थान में तकरीबन तेरह परसेंट यूडाइस का काम हुआ, जो कि एक सोचने की बात है, लोग इसमें इंटरेस्ट क्यों नहीं ले रहे हैं। तो भैया आपको मैं बताना चाहूंगा, आज से आप अपने यूडाइस का काम करना कंप्लीट कर लीजिएगा। पहले आपको क्या करना है मैं स्टेप आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आप अपने स्कूल की जो मेन प्रोफाइल है मैनेजमेंट वाली उसको चेक कीजिएगा कि वो सही है कि नहीं, उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन है उसे अपडेट कीजिएगा। फिर अपने स्कूल की जो भी फैसिलिटीज हैं, जो भी प्रोफाइल आपकी स्कूल की, उसको चेक कीजिएगा, कितने कमरे हैं, कितनी कक्षा है, कक्षा वक्षा में चेंज करवाना है तो आपको ब्लॉक लेवल के ऑफिसर से संपर्क आपको करना, फॉर्म करेक्शन वाला आपको भर के वो देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए टीचर मॉड्यूल में टीचर है आपको एंटर करना है, फिर स्टूडेंट मॉड्यूल। अब रिपोर्ट के अंदर तो देखिए आप सीधे रिपोर्ट है वो देख सकते हैं, लेकिन देखिए फिलहाल की स्थिति में अगर मैं सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस की बात करूं तो फिलहाल की स्थिति के अंदर आपका जो स्टूडेंट का जो मॉड्यूल है उसके अंदर एक प्रोग्रेशन रिपोर्ट आ रखी है, एक मॉड्यूल आ रखा है, उस प्रोग्रेशन को आप कंप्लीट कीजिएगा। प्रोग्रेशन का मतलब ये है कि जो लास्ट सेशन है, सेशन दो हज़ार तेईस चौबीस है, उन स्टूडेंट को आपको प्रमोट करना है जो कि नेक्स्ट सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस में वो आ जाएंगे। लेकिन जब आप प्रोग्रेशन रिपोर्ट को काम में लो, स्टूडेंट को आप प्रमोट करो, इस मॉडल के बारे में हम आगे और बात करेंगे, लेकिन एक दो खास बातें आपको बता देता हूं कि यहाँ पे क्या करना है। एक तो स्टूडेंट को प्रमोट करना था, फेल पास है या उसको रिपीट करवाना चाहते हैं, ठीक है ना, वो सेम स्कूल है। अब इसके बाद आप नेक्स्ट सेशन के अंदर कौन से क्लास में इसे प्रमोट करने जा रहे हैं, कौन से सेक्शन में आप इसे प्रमोट करने जा रहे हैं, वगैरह वगैरह, ये बेसिक जानकारी ही आपको यहाँ पे करना है। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि मेरे जो भोले वाले स्कूल साथी वो क्या करते हैं, इस प्रोग्रेशन रिपोर्ट को है सीधा ही फाइनलाइज कर देते हैं, फाइनल सबमिट कर देते हैं बिना बगैर किसी को डेटा को चेक किए हुए। हाँ भी इसको फाइनल कर दो, अरे भैया फाइनल ऐसे नहीं होगा, वो हर एक क्लास का, हर एक स्टूडेंट का रिजल्ट आपको उसमें चढ़ाना पड़ेगा। उसका पास जो प्रतिशत है वो कितना रहा है, उसके डे कितने रहे हैं, कितने दिन वो स्कूल में है, नंबर ऑफ डे है वो भी आपको भरना होता है, वो प्रमोट हुआ है, उसकी टीसी आपने जारी की है, आपकी स्कूल में वो पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, ये सारी चीजें हैं उसमें आपको अपडेट करना होता है। और जब आप इसे अपडेट कर दोगे सभी कक्षाओं का, तब यहाँ पे फाइनल होगा। अगर एक बार यहाँ पे फाइनल हो जाता है तो ध्यान रखना पिछले साल की प्रोग्रेशन रिपोर्ट के अंदर आप काम नहीं कर पाओगे। अगर पिछले साल का डेटा फाइनल नहीं होता प्रोग्रेशन रिपोर्ट का, तो आप सेशन 2024-25 के अंदर काम नहीं कर पाओगे। तो पहला काम तो आपका यही बचता है कि पिछले साल के स्टूडेंट को है आपको प्रमोट करना है। उसके बाद आपने स्कूल का जो मैनेजमेंट है, स्कूल के जो प्रोफाइल है, स्कूल के जो फैकल्टीज हैं या फैसिलिटीज हैं, उनके बारे में आपको भरना है, टीचर डिटेल आपको यहाँ पे भरनी, वो काम है बाद का। उसके बाद आप अपने स्टूडेंट की नए सेशन में डेटा एंट्री कर सकते हैं केवल फर्स्ट क्लास में, और अगली क्लासों में यदि करना है तो इसके बारे में समय समय के साथ है जो अथॉरिटी है आपको जानकारी देती रहेगी और मैं भी आपको अपडेट की जानकारी देता रहूंगा कि किस समय आपको क्या करना है। तो बस आज की इस वीडियो के अंदर अपन इतनी ही सामान्य सी बात करेंगे। फिर भी यदि आपका कोई ऐसा सवाल है जो आपको ऐसा लग रहा है कि इस वीडियो में मुझे बताना चाहिए था जो कि मैंने नहीं बताया, तो कमेंट करके आप बताएगा। और कौन से मॉडल के बारे में आप क्या जानना चाहते हैं वो मुझे भी कमेंट करके बताएगा, क्योंकि जब अपन वीडियो बनाते हैं तो आपके आधार पर बनाते हैं, साथियों के सामने क्या-क्या समस्याएं आती हैं जब तक आप हमें बताओगे नहीं तब तक हमें पता कैसे चलेगा। जितना हमें नॉलेज है, जब जितना हम जानते हैं वही तो बातें आपके साथ शेयर करेंगे। कोई नई चीज आ गई, हो सकता है हमें भी नहीं पता, तो अथॉरिटी वालों से बात करके उसका समाधान आपको समय के साथ वो बता देंगे। तो जो भी आपके दिमाग में इधर उधर घूम रहा है वो सारे की सारी बातें हैं कमेंट में मुझे समझा दीजिएगा। आने वाली जैसे जैसे मॉडल की अपन बात करेंगे उस वीडियो में है, उस कमेंट के आधार पर आपको जानकारी वो देते रहेंगे। यदि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, जानकारी पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।